ऑल ऑफ you. आज का हमारा जो टॉपिक है वो है breast feeding. तो breast feeding जो अभी हमारा इस टाइम वीक चल रहा है, breast feeding वीक चल रहा है, तो जो हमारा breast feeding जो वीक होता है ये होता है एक अगस्त से वन अगस्त टू सेवन अगस्त, सेवन अगस्त, ठीक है। जो हमारा जो फर्स्ट जो एक तारीख से लेकर के अगस्त की एक तारीख से लेकर के और अगस्त की सात तारीख तक जो डे चलता है इसे हम क्या, क्या कहते हैं, breast feeding वीक कहा जाता है इसे, breast feeding वीक कहते हैं इसे, breast feeding वीक कहा जाता है। जो हमारा, जो breast feeding के अंदर बताया गया है एक अगस्त से सात अगस्त तक जो हमारा डे होता है उसे हम breast feeding डे कहते हैं, ठीक है। अब इसकी जो थीम आई है दो हज़ार बाईस की, दो हज़ार बाईस के अंदर इसकी जो न्यू थी, थीम आई है इसके अंदर बोला गया है step up, step up for breast feeding, breast feeding, breast feeding education, education and support, education and support, ठीक है। तो इसके अंदर बताया गया है जो दो हज़ार बाईस की जो थीम आई breast feeding की, इसमें बोला गया है, ये हमारी मंडे को आई थी थीम है जो, इसमें बोला है step up for breast feeding, मतलब breast feeding के स्टेप के बारे में बना, बताना चाहिए उसको, एजु मतलब जो मदर्स होती है मदर को एजुकेशन देनी चाहिए, साथ में क्या करना चाहिए मदर का, मदर को सपोर्ट देना चाहिए, ठीक है। breast feeding जब मदर करवाती है तो उसको एक तो क्या करना चाहिए, उसको एजुकेशन देना चाहिए, दूसरा उसको सपोर्ट देना चाहिए, ठीक है। जब मदर जो breast feeding करवाती है तो उसके लिए जो पोजीशन होती है वो कैंडल पोजीशन होती है, सॉरी क्रेडल, जो क्रेडल जो पोजीशन है उसके अंदर हमको breast feeding के लिए उनको बताना चाहिए फीमेल्स को, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं जो breast feeding होती है, breast feeding के अंदर तो सबसे पहले जो हमारी breast feeding जो चालू की गई है, हम बोलते हैं breast feeding को Exclusive breast feeding कहा जाता है, exclusive breast feeding, exclusive breast feeding, exclusive मतलब breast feeding को हम क्या बोलते हैं, Exclusive breast feeding भी इसका नाम होता है breast feeding का, Exclusive breast feeding. इसके अंदर बोला गया है जो एक्सक्लूसिव जो breast feeding होती है हम जो देते हैं इसको, इसको फोर टू सिक्स वीक तक देते हैं हम इसको, मतलब जिस दिन से बच्चा पैदा हुआ उस दिन से लेकर के फोर से सिक्स मंथ तक अपन इसको देते हैं, ठीक है। तो breast feeding जो एक्सक्लूसिव जो breast feeding होती है उसका टाइम पीरियड होता है फोर टू सॉरी हाँ four to six, four to six month sorry, इसको जो अपन दिया जाता है breast feeding को दी जाती है फोर टू सिक्स मंथ तक दी जाती है, ठीक है। जो एक्सक्लूसिव जो breast feeding होती है फोर से सिक्स मंथ तक दी जाती है। इसमें not water provide, मतलब बच्चे को वाटर नहीं दिया जाता है इसमें, not वाटर। जो ब्रेस्ट होता है ओनली फॉर क्या दिया जाता है, ब्रेस्ट मिल्क दिया जाता है, वाटर को नहीं दिया जाता है इसमें, ठीक है, वाटर नहीं दिया जाता, ओनली फॉर क्या दिया जाता है, ब्रेस्ट मिल्क दिया जाता है ओनली फॉर, ठीक है। फोर से सिक्स मंथ तक only for only mother milk, इसके अंदर ओनली फॉर क्या दिया जाएगा, मदर मिल्क दिया जाएगा, ठीक है। जो बच्चा होता है बच्चे में ओनली फॉर मदर मिल्क देंगे, उसके अलावा हम इसमें कुछ नहीं देना है, इसमें वाटर भी नहीं देना है, खाली ओनली फॉर मदर मिल्क देना है, ठीक है। मदर का ओनली फॉर मदर मिल्क देना है, इसमें मदर मिल्क देना है, इसके अलावा और इसमें कुछ भी नहीं देना। इसके बाद में हम बात करें कि जो 57 फीमेल्स होती हैं, 57% womens, women, 57% women within, within three days, within three days, within three days के अंदर क्या करती हैं, जो साउथ की जो फीमेल्स होती हैं, साउथ साइड में, साउथ साइड की जो फीमेल्स होती हैं, 57 जो परसेंट फीमेल्स होती हैं वो क्या करती हैं, थ्री डेज के अंदर क्या करती हैं, एक्स्ट्रा हनी दे देती हैं, एक्स्ट्रा हनी बच्चे को चटा देती हैं, एक्स्ट्रा हनी बच्चे को दे देती हैं, जिसकी वजह से बच्चा, अ, एक्स्ट्रा हनी सकिंग करने की वजह से थ्री डेज के अंदर वो क्या कहते, वो सोचती हैं कि बच्चे को कुछ हो नहीं जाए, उसके चक्कर में क्या करती है, बच्चे को वो, अ, मतलब हनी चटा देती है, और हनी की वजह से एक डिजीज होती है, बोटुलिज्म नाम की एक डिजीज हो जाती है, जो क्या होता है फूड पॉइजनिंग की वजह से होती है, ठीक है। तो, तो उससे क्या होता है, फूड पॉइजनिंग हो जाती है। तो जो फीमेल्स होती हैं, मतलब 57% जो फीमेल्स होती हैं वो एक्स्ट्रा हनी प्रोवाइड कर देती हैं, एक्स्ट्रा हनी सबस्टेंस देती हैं, extra, extra honey substance provide कर देती हैं। एक्स्ट्रा हनी सबस्टेंस देने की वजह से क्या हो जाता है, इसकी वजह से एक डिजीज डेवलप हो जाती है बॉटिलिज्म, बॉटिलिज्म नाम की डिजीज डेवलप हो जाती है। जो बॉटिलिज्म नाम की जो डिजीज होती है ये क्या करती है, इसको, अ, बॉटिलिज्म, बॉटिलिज्म कह सकते हैं या क्या कह सकते हैं, फूड पॉइजनिंग। ये क्या करता है, जो अपन एक्स्ट्रा जो हनी दे रहे हैं इसकी वजह से फूड पॉइजनिंग हो जाती है, ठीक है। बच्चे को क्या हो जाती है, फूड पॉइजन, अ, फूड पॉइजनिंग हो जाती है, फूड पॉइजनिंग, ठीक है। अब जो एक्स्ट्रा अपन ऊपर से जो हनी दे रहे हैं उसकी वजह से फूड पॉइजनिंग हो जाती है, जिस, जिस फूड पॉइजनिंग को हम क्या कहते हैं, बॉटुलिज्म कहते हैं। जबकि twenty eight percent, 28% ही फीमेल्स क्या कर पाती हैं, जो वोमेन्स होती हैं वो मेंटेन कर पाती हैं breast feeding को। Twenty eight percent women, 28% women maintain, maintain the, maintain the breast feeding. जो breast feeding होती है उसको ट्वेंटी, ट्वेंटी एट परसेंट वोमेन क्या कर पाती है, breast feeding को मेंटेन कर पाती है, breast feeding को, ठीक है बच्चों। तो इसमें बताया हमने 28% जो फीमेल्स होती हैं वो मेंटेन कर पाती हैं। इसके बाद हम नेक्स्ट बात करें इसी के अंदर, इसमें, अ, जो बाकी की जो बच जाती है वो दोनों के बीच की होती है, बाकी के जो परसेंट बच जाती है वो क्या होती है, दोनों बीच की मेंटेन कर भी पाती है, कुछ नहीं कर पाती, तो बीच की होती है, ठीक है, वो मतलब कुछ, अ, मतलब कि बीच की होती है। इसके बाद हम नेक्स्ट बात करते हैं कि जो नॉर्मल, अ, नॉर्मल डिलीवरी के बाद हमने breast feeding कब देनी चाहिए, नॉर्मल breast feeding कब करनी चाहिए, ये इसके बारे में बताते हैं नेक्स्ट।
तो नॉर्मल जो breast feeding जो करवाई जाती है तो इसमें क्या होता है कि जो हमारा नॉर्मल जो breast feeding है वो मतलब दो गाइडलाइन आई है इसमें। तो जो सबसे पहले जो हमारी ओल्ड गाइडलाइन कहती है नॉर्मल डिलीवरी के अंदर हमको जो breast feeding करवानी चाहिए नॉर्मल डिलीवरी में, फर्स्ट है हमारा नॉर्मल डिलीवरी, नॉर्मल डिलीवरी। जो नॉर्मल डिलीवरी के अंदर हमको breast feeding करवानी चाहिए नॉर्मल डिलीवरी के अंदर ओल्ड गाइडलाइन तो हमारी बोलती है, ओल्ड गाइडलाइन, ओल्ड गाइडलाइन हमारी बोल रही है कि जो हमको breast feeding करवानी चाहिए ओल्ड गाइडलाइन के अकॉर्डिंग हमको हाफ एन आवर्स में करनी चाहिए, मतलब हाफ एन आवर्स के अंदर हमको करवानी चाहिए, हाफ एन आवर्स, आवर्स के अंदर क्या करवानी चाहिए हमको breast feeding करवानी चाहिए हाफ एन आवर्स में। हाफ एन आवर्स में breast feeding को बढ़ावा देना चाहिए, मतलब आध घंटे के अंदर हमको क्या करवाना चाहिए, breast feeding करवानी चाहिए, breast feeding, ठीक है। अब न्यू गाइडलाइन कहती है मतलब जितना एज सुन एज पॉसिबल, जितना जल्द ज़्यादा पॉसिबल हो सके उतनी जल्दी हमको क्या करवानी है, breast feeding करवानी है। न्यू गाइडलाइन आई है हमारी अभी, न्यू गाइडलाइन, अभी जो न्यू गाइडलाइन आई है वो कहती है कि जितना एज सुन एज, मतलब जो नॉर्मल डिलीवरी हो जाए, जैसे बच्चा जन्म ले लेता है बाहर आउटर एनवायरनमेंट में जैसे ही आ जाता है बच्चा, आने के बाद में यूट्राइन लाइफ से जब बच्चा बाहर आ जाता है, आने के बाद में उसको जितना जल्दी हो सके उतनी हमको क्या करवाना चाहिए, breast feeding करवानी चाहिए। तो इसमें बोला गया है एज सुन एज पॉसिबल, जितना जल्दी पॉसिबल हो सके उतना जल्दी breast feeding करवानी चाहिए, as soon as possible, as soon as possible breast feeding, जितनी जल्दी breast feeding पॉसिबल हो सके उतनी जल्दी क्या करवानी चाहिए, breast feeding को बढ़ावा देना चाहिए, ठीक है, ये बोलती है। अब इसके अंदर ये तो हमारी नॉर्मल डिलीवरी के अंदर बता दिया। एक दूसरी होती है हमारी सिजेरियन सेक्शन, सिजेरियन सेक्शन जो डिलीवरी होती है, सी, सी सेक्शन डिलीवरी बोल सकते हैं अपन, सिजेरियन सेक्शन या सी सेक्शन डिलीवरी। एक मिनट मार्क दूसरा चेंज करता हूँ। नेक्स्ट है सी सेक्शन, जो हमने अभी क्या हुआ है सी सेक्शन के द्वारा बच्चा डिलीवर हुआ है, तो उसके अंदर क्या होता है कि बच्चा जब सिजेरियन सेक्शन के माध्यम से जब डिलीवरी होती है तो उसके अंदर क्या होता है कि मतलब जो बच्चा मदर किस में होती है, मतलब एनेस्थीसिया लगा हुआ रहता है माँ के, ठीक है, तो उसकी वजह से क्या होती है कि माँ जो बेहोश होती है, तो ऐसी कंडीशन में हमको जो डिलीवरी होने पर हमको जो नॉर्म, जो हमारी ओल्ड गाइडलाइन कहती है कि हमको ऐसी कंडीशन में जब मदर को क्या हुआ है सिजेरियन सेक्शन हुआ है, तो ओल्ड गाइडलाइन तो कहती है हमारी, ओल्ड गाइडलाइन तो बोलती है कि हमको जो जितना इसके अंदर हमको मतलब डेढ़ आवर्स के अंदर वन सही हाफ वन सही हाफ हावर्स के अंदर, हाफ हावर्स के अंदर हमको क्या करवाना चाहिए, breast feeding करवानी चाहिए। हाफ एंड वन सही वन, वन सही हाफ एंड आवर्स के अंदर क्या करना चाहिए, अंडर breast feeding करवानी चाहिए, अंडर breast feeding करवानी चाहिए। हमारी अब न्यू गाइडलाइन और आई है, अभी न्यू गाइडलाइन बोलती है, न्यू गाइडलाइन, न्यू गाइडलाइन ये पहले चली हुई आ रही है, पहली गाइडलाइन थी कि हमको कितने सिजेरियन सेक्शन के डेढ़ घंटे के बाद हमको क्या करवानी चाहिए, breast feeding करवा देनी चाहिए। अब न्यू गाइडलाइन कहती है कि एक घंटे के अंदर हमको क्या करनी चाहिए, breast feeding को बढ़ावा देना चाहिए। वन आवर्स के अंदर हमको क्या करना चाहिए, breast feeding करवानी चाहिए बेबी को, ठीक है। ये हमारी न्यू गाइडलाइन कहती है सिजेरियन सेक्शन वाले पेशेंट के अंदर। अब इसके हम बाद में हम नेक्स्ट बात करते हैं इसके अंदर, ये तो हो गया हमारी न्यू गाइडलाइन और ओल्ड गाइडलाइन दोनों बारे में अपन ने बता दिया। इसके बाद हम नेक्स्ट बात कर रहे हैं अब किसकी, अब इसमें जो आ, मतलब ये था हमारा Exclusive breast feeding. अब एक होता है बीनिंग, बीनिंग, बीनिंग फूड, जो मतलब अब एक नेक्स्ट हम क्या करते हैं, बीनिंग फूड देते हैं। breast feeding के बाद हम क्या करते हैं, इसमें बीनिंग फूड स्टार्ट कब कर देना चाहिए, मतलब जो मदर है, मदर को बच्चे के लिए बीनिंग फूड कब स्टार्ट कर देना चाहिए। बीनिंग फूड का मतलब होता है कि कॉम्प्लीमेंट्री फीडिंग कब से स्टार्ट कर देनी चाहिए, मतलब बाहर से आउटर से दूसरी जो फीडिंग होती है वो बाहर से कब स्टार्ट कर देनी चाहिए, ठीक है, ये बताएंगे अब इसमें। तो नेक्स्ट है हमारी, तो इसमें कॉम्प्लीमेंट्री फीडिंग कह सकते हैं इसको, कॉम्प्लीमेंट्री, कॉम्प्लीमेंट्री फीडिंग, या अपन बोलें इसको weaning, weaning food, weaning food, weaning food कब स्टार्ट कर देना चाहिए ये अपन बता रहे हैं। कॉम्प्लीमेंट्री फीडिंग कह सकते हैं या क्या कह सकते हैं, बीनिंग फूड। ये हमको कब स्टार्ट कर देना चाहिए, बीनिंग फूड हमको फोर टू सिक्स मंथ के बाद स्टार्ट कर देना चाहिए। हमको कब कर स्टार्ट करना चाहिए, फोर टू सिक्स मंथ, ठीक है। फोर टू सिक्स मंथ के बाद हमको क्या स्टार्ट कर देना चाहिए, हमको बीनिंग फूड स्टार्ट कर देना चाहिए। बीनिंग फूड के माध्यम से हमको क्या होता है कि जो बच्चा होता है, बच्चा क्या करता है, बच्चे के जो मिल्क होता है उसमें आयरन की क्या होती है, डेफिशिएंसी होती है आयरन की, ठीक है। अब बच्चे को हम आयरन कंटिन्यू देते रहेंगे तो बच्चे के अंदर क्या होगा, बच्चे के अंदर आयरन की कमी हो जाएगी। अब बच्चे के लिए बच्चा जब पैदा जन्म लेता है तो क्या होता है कि टू, टू फिफ्टी माइक्रोग्राम, टू फिफ्टी माइक्रोग्राम क्या करता है, माइक्रोग्राम पर डीएल के हिसाब से बच्चा लेके जन्म होता है, लेके जन्म लेता है बेटा, ठीक है बच्चों। तो इसमें जब बच्चा जब जन्म लेता है तो क्या करता है, 250 ग्राम मतलब लेके पैदा होता है आयरन को, ठीक है, इतना उसके आयरन स्टोर होता है, आयरन है जो स्टोर होता है 250 माइक्रोग्राम पर डीएल, इतना लेकर के बच्चा क्या होता है, जन्म लेता है, जन्म लेता है। ये स्टोर रहता है किसके अंदर, लीवर के अंदर। जब बच्चा बेबी जब जन्म लेता है तो उस कंडीशन में ये स्टोर होता है बेबी के, ठीक है। अब इसके बाद में क्या होता है कि ये four, four to six month के बाद में क्या होता है कि बीनिंग फूड हमको क्या कर देना चाहिए, स्टार्ट कर देना चाहिए, जिससे क्या होता है कि उसको अब हम अपन कंटिन्यू देंगे तो ब्रेस्ट में जो मिल्क होता है, मिल्क में आयरन की क्या होती है, डेफिशिएंसी होती है, ठीक है। और दूसरी क्या होती है कि रियर मात्रा में विटामिन डी भी डी डी बहुत सारी बुकों में एबसेंट बताई गई है, ठीक है, विटामिन डी और आयरन दोनों, ठीक है। और एक दो बुकों में बताया कि रियर पाई जाती है, ठीक है, विटामिन डी है जो। अब इसके अंदर हम बात करें कि जो आयरन होता है, आयरन जो हम बाहर से जो बीनिंग फूड दे रहे हैं, बीनिंग फूड के अंदर हमको जो किसकी रिक्वायरमेंट को फुलफिल करता है, वो आयरन की रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए हम बाहर से क्या करते हैं, आयरन को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो ये हमारा जो आयरन स्टार्ट करना चाहिए या जो बीनिंग फूड है वो स्टार्ट करना चाहिए हमको। Weaning food, weaning food start, weaning food start up to four to six month, मतलब ये जो बीनिंग फूड है ये हमको स्टार्ट कर देना चाहिए फोर टू सिक्स मंथ पर, ठीक है। जो बीनिंग फूड हम जो बाहर से दे रहे हैं ये हमको स्टार्ट करना है फोर टू सिक्स मंथ पर अपन इसको स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद हम नेक्स्ट बात करते हैं, ये अपन स्टार्ट कर दिया, ठीक है। जो बच्चे की जो किडनी होती है, ठीक है, जो बच्चे की जो किडनी होती है वो क्या होती है, मतलब twelve to eight, twelve to eighteen month पे क्या होती है, मैच्योर होती है बच्चे की, ठीक है। ये मैं आप लोगों को बता रहा हूँ अपनी नॉलेज के, आप लोगों की नॉलेज के लिए। जो, जो बच्चे की जो किडनी होती है या जब बच्चा न्यूबॉर्न जो बच्चा होता है उसकी किडनी जो मैच्योर होती है ट्वेल्व टू एटीन मंथ, इतने पे क्या होती है उसकी किडनी मैच्योर होती है, ठीक है, मैच्योर होती है किडनी। और किडनी क्या करती है, किडनी जो, जो ये क्या करती है, मतलब किडनी का काम होता है फिल्टर करना, ब्लड को फिल्टर करने का काम होता है, ठीक है, ये काम इसमें होता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है, नेक्स्ट अपन बात करते हैं, हटा देता हूँ अब। इसके बाद में नेक्स्ट है मिल्क के advantage, advantage of milk, advantage of breast milk, advantage of breast milk, advantage of breast milk. जो ब्रेस्ट मिल्क है इसके एडवांटेज क्या है, ठीक है, अभी एडवांटेज की हम बात करते हैं। तो इसका जो एडवांटेज होता है, advantage for baby, advantage for baby, baby के लिए एडवांटेज, ठीक है। तो एडवांटेज मतलब इसके क्या फायदा है बेबी को, जो अपन ब्रेस्ट मिल्क दे रहे हैं इससे बच्चे को क्या क्या फायदा होंगे इससे। तो इससे क्या होता है कि जो ब्रेस्ट मिल्क होता है इसके अंदर क्या पाया जाता है, एक तो लैक्टोज पाया जाता है इसके अंदर, जो ब्रेस्ट मिल्क होता है इसके अंदर लैक्टोज होता है, इसमें लैक्टोज, ठीक है। जो लैक्टोज होता है ये क्या करता है, लैक्टोज होता है तो लैक्टोज मतलब कि ये हमारे, ये एक तरीका से डाइसैकेराइड है। लैक्टोज क्या है, डाइसैकेराइड है, सैकेराइड, ये डाइसैकेराइड है। ये क्या करता है, हमें एनर्जी प्रोवाइड करने का काम करता है लैक्टोज है जो। अभी इसमें क्या हो गया कि जो ये मतलब ब्रेस्ट मिल्क के अंदर पाया जाता है, नॉर्मली जो ब्रेस्ट मिल्क के अंदर पाया जाता है ये पाया जाता है six to six to seven gram per DL, ठीक है। तो ये जो पाया जाता है six to seven gram per DL पाया जाता है, ठीक है। अब इसके अंदर क्या होता है कि जो पेशेंट है, जो ये बेबी है, बेबी के अंदर इससे क्या होता है, जो लैक्टोज होता है, लैक्टोज तोड़ने के लिए लैक्टेज नाम का एक एंजाइम होता है। लैक्टोज, लैक्टोज जब वर्क करता है बॉडी के अंदर तो किस टाइप से करता है, लैक्टोज को तोड़ने के लिए लैक्टेज नाम का एंजाइम आता है, लैक्टेज एंजाइम होता है। लैक्टेज एंजाइम जो होता है वो क्या करता है, ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज में तोड़ता है, ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज, गैलेक्टोज, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि जो लैक्टोज होता है, लैक्टोज दो चीज़ में तोड़ता है इसको, ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज में, ठीक है। ग्लूकोज तो क्या करता है, हमें एनर्जी प्रोवाइड करने का काम करता है, एनर्जी देता है, ठीक है। अब जो गैलेक्टोज होता है ये क्या करता है, ये कर, ये करता है मतलब ग्रोथ, ग्रोथ करता है, ब्रेन की जो सेल्स होती है उनकी ग्रोथ करने में हेल्प करवाता है। ये लैक्टोज होता है growth of, growth of brain, जो ब्रेन की जो सेल्स होती हैं, ब्रेन सेल्स जो होती हैं, उन ब्रेन की सेल्स की ग्रोथ करवाता है लैक्टोज, ठीक है। और ये किसमें काम करता है, ये जो लैक्ट, ये जो गैलेक्टोज है आईक्यू लेवल में भी हेल्प करता है, ठीक है, आईक्यू को भी मेंटेन मतलब बढ़ाने में हेल्प करता है, ये काम इसके लैक्टोज के हैं, ठीक है। तो ये काम हो गया। अब इसके बाद में नेक्स्ट है, इसमें जब लैक्टेज एंजाइम की कमी हो जाए, एक होता है लैक्टोबैसिलस नाम का एक, एक मतलब बैक्टीरिया है लैक्टोबैसिलस, दूसरा होता है लैक्टोबैसिलस बेसी बेसिलाई, लैक्टोबैसिलाई होता है। तो लैक्टोबैसिलाई मतलब या तो मतलब कि लैक्टोबैसिलाई भी एक तो लैक्टेज एंजाइम होता है, दूसरा लैक्टोबैसिलाई होता है जो कहाँ पाया जाता है, इंटेस्टाइन में पाया जाता है। तो ये क्या करता है, लैक्टोज को किसमें तोड़ देता है, ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज में तोड़ने का काम करता है, ठीक है। अब जो लैक्टोज होता है, लैक्टोज के कई काम होते हैं, ठीक है। लैक्टोज के काम होते हैं, एक तो क्या करता है, कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन को बढ़ा देता है। लैक्टोज जो होता है बच्चों, ये लैक्टोज क्या करता है, कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन को बढ़ाने में काम करता है। कैल्शियम के, कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन को बढ़ाता है एक तो कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन को, और कैल्शियम का एब्जॉर्प्शन कहाँ पे बढ़ाता है, टीथ के अंदर, टीथ और बोन के अंदर, ठीक है, टीथ और बोन के अंदर। जिससे क्या होता है कि जब ये टीथ और बोन के अंदर जब इसमें एब्जॉर्प्शन को बढ़ाएगा तो इससे क्या होगा, प्रॉपर तरीका से जो बोन होगी, बोन की ग्रोथ प्रॉपर तरीका से होगी, मतलब मजबूत बोन बनेगी, ठीक है, ये काम करता है। एक सेकंड, वीडियो चल रही है क्या?
ठीक है। तो इसमें क्या हुआ कि इसमें टीथ और बोन को बनाने में हेल्प करता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है बच्चों लैक्टोज हो गया। लैक्टोज के अंदर हमने बताया ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज में तोड़ने का काम कर रहा है, ठीक है। इसमें एक और बता दूं बच्चों आप लोगों को, जो लैक्टोज है, लैक्टोज जैसे किसी पेशेंट को कॉन्स्टिपेशन होते हैं ना, तो उसके अंदर ये मोर्टिलिटी में भी काम करता है, कॉन्स्टिपेशन में भी, मतलब कि ये अपन अडल्ट के अंदर अपन इसको दें लैक्टोज को, तो ये क्या करता है, अडल्ट के अंदर अपन लैक्टोज देंगे तो ये क्या करता है, increase, increase mobile, increase mortality, increase क्या कर देता है, मोर्टिलिटी, इंक्रीज मोर्टिलिटी और इंक्रीज मोर्टिलिटी एंड डायरिया कर सकता है ये, इंक्रीज मोर्टिलिटी और क्या कर सकता है, डायरिया को बढ़ावा देता है ये, ठीक है। मोर्टिलिटी का मतलब हो गया पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट को इंक्रीज कर देता है ये, इंक्रीज पेरिस्टालसिस, पेरिस्टालसिस मूवमेंट को क्या कर देगा ये, इंक्रीज कर देगा। और पेरिस्टालसिस मूवमेंट जब इंक्रीज होंगे तो उसकी वजह से क्या पेशेंट को क्या हो सकता है, डायरिया लग सकता है, ठीक है। ये इसमें पाया जाता है। तो लैक्टोज हो गया, लैक्टोज समझ में आया होगा। तो जो जिस पेशेंट के अंदर जब, अ, मतलब कि जब ये लैक्टोज किसमें टूटता है, ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज में, ठीक है। तो किसी में ये किसकी लैक्टे, जो ये हमारा लैक्टोज एंजाइम की क्या हो जाए, डेफिशिएंसी हो जाए, लैक्टोज, लैक्टोज जो हमारा लैक्टोज एंजाइम होता है, लैक्टोज एंजाइम की क्या हो जाए, सॉरी लैक्टेज एंजाइम की, लैक्टेज एंजाइम की क्या हो जाएगी, डेफिशिएंसी हो जाए, lactase enzyme deficiency, deficiency, lactase enzyme की जब डेफिशिएंसी होगी तो इस डेफिशिएंसी होने की वजह से हमारे जो ब्लड होता है, ब्लड के अंदर क्या होगा, जो लैक्टोज है, लैक्टोज का लेवल बढ़ जाएगा, तो उस कंडीशन को कहते हैं लैक्टोज इंटॉलरेंस नाम की डिजीज डेवलप कर देता है। जब इसकी डेफिशिएंसी हो जाएगी तो इसकी वजह से ब्लड के अंदर, किसके अंदर, ब्लड के अंदर, ब्लड के अंदर, ब्लड के अंदर क्या होगा, ब्लड के अंदर लैक्टोज, लैक्टोज इंटॉलरेंस देखने को मिलेगा, इंटॉलरेंस, लैक्टोज इंटॉलरेंस हो जाएगा, ठीक है। मतलब ये इसमें क्या हो रहा है, जो लैक्टोज होता है, लैक्टोज ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज में टूट नहीं रहा है, और टूटेगा नहीं तो क्या होगा, हमारी बॉडी के अंदर इसका लेवल बढ़ जाएगा ब्लड के अंदर, और बढ़ जाएगा तो इस डिजीज को हम कहते हैं, क्या बोलेंगे इसको, लैक्टोज इंटॉलरेंस कहते हैं। ब्लड के अंदर देखने को मिलेगा तो इस कंडीशन को हम ब्लड के अंदर बढ़ेगा तो इसको कहेंगे लैक्टोज, लैक्टोज इंटॉलरेंस, इंटॉलरेंस, ठीक है, इंटॉलरेंस बोलते हैं इस कंडीशन को, ठीक है। ये तो हमारा फर्स्ट हो गया। अब इसमें मतलब सबसे पहले जो हमारे जो एडवांटेज फॉर, फॉर बेबी के लिए, जो ब्रेस्ट मिल्क के अंदर हमारे जो बेबी के लिए जो फायदा है, इसमें जो ब्रेस्ट मिल्क होता है उसमें क्या पाया जाता है, लैक्टोज पाया जाता है six to seven gram per D L, ठीक है। ये डाइसैकेराइड होता है। इसके बाद मैंने बताया कि इसको टूटता है ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज में, ये सबको आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट है हमारा, नेक्स्ट बात करते हैं, हटा देता हूँ इसको।
नेक्स्ट हम बात करते हैं किसकी, प्रोटीन की। नेक्स्ट हम बात करेंगे प्रोटीन की। जो हमारा ये होता है ब्रेस्ट मिल्क, इसमें क्या पाई जाती है, प्रोटीन भी पाई जाती है, ठीक है बच्चों। नंबर नेक्स्ट है, दूसरा नंबर है हमारा, इसके अंदर क्या पाई जा रही है, प्रोटीन। जो प्रोटीन होती है, प्रोटीन का जो नॉर्मल लेवल बताया है, प्रोटीन का नॉर्मल जो लेवल होता है ब्लड के अंदर पाया जाता है, सॉरी, सॉरी मिल्क के अंदर जो प्रोटीन का लेवल जो मिल्क के अंदर पाया जाता है 0.9 से 1.1 M G per D L, M G per D L, इतना ही क्या होता है, ये नॉर्मली पाया जाता है, ठीक है। जो प्रोटीन होती है, प्रोटीन दो टाइप की होती है। प्रोटीन कितने टाइप की होती है, दो टाइप की होती है प्रोटीन। एक तो हमारी इसके अंदर बताया केसिन प्रोटीन होती है, प्रोटीन दो टाइप की प्रोटीन पाई जाती है मिल्क के अंदर। एक तो होती है हमारी casein protein, casein casein protein होती है, और दूसरी जो प्रोटीन पाई जाती है वो हमारी वे प्रोटीन होती है। दूसरी जो प्रोटीन है हमारी वे प्रोटीन होती है, वे प्रोटीन होती है जो हमारी जो मिल्क के अंदर पाई जाती है सिक्सटी परसेंट बताया गया है इसे। और ये कितना परसेंट पाई जाती है, केसिन जो प्रोटीन होती है ये पाई जाती है फोर्टी परसेंट, ठीक है। तो केसिन प्रोटीन पाई जाती है ये हमारे काउ मिल्क के अंदर एक्सेसिव अमाउंट में पाई जाती है। अभी एक एग्जाम हुआ था एनएचएम का, यूपीसीएचओ का एग्जाम हुआ था, तो उसमें केसिन प्रोटीन को मेन ब्रेस्ट के अंदर माना गया, पर वो गलत माना है उसने, ठीक है। मेनली जो ब्रेस्ट मिल्क के अंदर जो पाई जाती है वो वे प्रोटीन पाई जाती है, ठीक, वे प्रोटीन पाई जाती है, जिसके अंदर एग्जाम्पल के अंदर हम बात करें, इसके अंदर एग्जाम्पल, इसके अंदर जो एग्जाम्पल है इसमें है ग्लूबो lacto albumin, lacto albumin, lacto albumin होती है, और एक होता है लैक्टोग्लोबुलिन, लैक्टोग्लोब्यूलिन, ठीक है। तो लैक्टोग्लोबुलिन जो वे प्रोटीन होती है, वे प्रोटीन मतलब कि वे प्रोटीन क्या होती है, जो आप लोगों ने देखा होगा, ये क्या होती है, ईजिली डाइजेस्टिव होती है। वे प्रोटीन जो होती है ईजिली डाइजेस्ट हो जाती है। जैसे आप लोगों ने कभी देखा हो तो जिम, जिम के जो पर्सन होते हैं, जिम करते हैं, जिम करते हैं, तो उनमें क्या होता है कि वो बे, मतलब कि वो प्रोटीन के डिब्बे देते हैं, प्रोटीन के डिब्बे देते हैं पाँच पाँच के जी के, तो उसके अंदर जो प्रोटीन होती है उसे, जो प्रोटीन होती है वो बे प्रोटीन ही पाई जाती है उनके अंदर। तो क्या करती है वो ईजिली डाइजेस्ट हो जाती है। जिम के अंदर जो डिब्बे दिए जाते हैं उनके अंदर सबसे ज़्यादा क्या होती है, एल्बुमिन होती है, ठीक है। और जो एल्बुमिन पाई जाती है फर्स्ट प्रायोरिटी हमारी पाई जाती है एल्बुमिन। जो ब्रेस्ट मिल्क होता है सबसे ज़्यादा कौन सी प्रोटीन पाई जाती है, एल्बुमिन प्रोटीन होती है फर्स्ट प्रायोरिटी पे। उसके बाद में नेक्स्ट जो प्रोटीन पाई जाती है, जहाँ पे ये एल्बुमिन नहीं दिया होगा तो वहाँ पे क्या होगा, लैक्टोग्लोबुलिन होगा, ठीक है। मतलब कंपटीशन के एग्जाम की तैयारी करेंगे तो उस टाइम क्या होगा, तो लैक्टो, एक तो होता है लैक्टो एल्बुमिन फर्स्ट प्रायोरिटी पे है, जब ये ऑप्शन में नहीं होगा तो फिर क्या आएगा, लैक्टोग्लोबुलिन आएगा, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट बात करते हैं, ये हो गया हमारा केसिन जो प्रोटीन पाई जाती है काउ मिल्क के अंदर एक्सेसिव मात्रा में मिलती है, काउ मिल्क के अंदर, काउ मिल्क, ठीक है। हम नेक्स्ट बात करते हैं अब इसको, इसको सबको उतार लो एक बार।
अब नेक्स्ट बात हम करें कि जो अमीनो एसिड हमारे जो मतलब इसमें दो बहुत अमीनो एसिड मिलते हैं इसमें। इसमें एक तो होता है, इसके अंदर जो अमीनो एसिड मिलता है उसके नाम बताता बताता हूँ मैं आप लोगों को, एक बार हटा देता हूँ। एक तो होती है सिस्टीन, सिस्टीन होती है एक तो प्रोटीन हमारी सिस्टीन प्रोटीन होती है, और दूसरी हमारी जो प्रोटीन का जो नाम है वो होता है टॉरिन, टॉरिन और सिस्टीन, ट्योरिन, टॉरिन और सिस्टीन, दो प्रोटीन पाई जाती है। जो हमारी ये प्रो, ये दो अमीनो एसिड पाई जाती है। प्रोटीन का मैंने बताया था नॉर्मल लेवल कितना होता है, जीरो पॉइंट नाइन से one point one M G per D L, ठीक है। ये हमारा दूसरा कंपोनेंट था जो ब्लड के, सॉरी मिल्क के अंदर पाया जा रहा था। एक तो होती है टॉरिन होती है, दूसरा होता है सिस्टीन, ठीक है। अब टॉरिन और सिस्टीन की बात करें, ये क्या है, बहुत अमीनो एसिड होते हैं। ये दोनों क्या है, बहुत अमीनो एसिड होते हैं, ये दोनों अमीनो एसिड हैं, बहुत अमीनो एसिड, ये दोनों क्या है, अमीनो एसिड होते हैं। और ये क्या करते हैं, ये हेल्प करते हैं न्यूरोट्रांसमिशन में, help to, help to neuro transmission, transmitter में ये हेल्प करते हैं न्यूरो ट्रांस, ट्रांसमीटर में। और न्यूरोट्रांसमीटर का काम क्या होता है, इम्पल्स जनरेट करना, इम्पल्स को एक जगह से दूसरे स्थान तक पहुंचाना, ये इम्पल्स में हेल्प करते हैं। न्यूरोट्रांसमीटर जो होते हैं वो क्या करते हैं, इम्पल्स का काम करते हैं। तो ये दो, मतलब एक तो ट्यूरिन होती है और एक सिस्टीन, ये क्या करते हैं, न्यूरोट्रांसमीटर, ट्रांसमीटर होते हैं, उनमें हेल्प करते हैं, उनको बनाने में हेल्प करते हैं ये, ठीक है। जो क्या करते हैं, एक जगह से इम्पल्स को दूसरी जगह पे पहुंचाने में काम करते हैं। तो जो हमारे, ये जैसे कि जो हमारे जैसे ब्रेस्ट है, ब्रेस्ट में पाए जा रहे हैं, और ब्रेस्ट से क्या करते हैं, इन्फॉर्मेशन को ले जा करके हाइपोथैलेमस तक पहुँचाने में हेल्प करते हैं। ये जो दो प्रोटीन होते हैं, टॉरिन और सिस्टीन नाम की जो प्रोटीन होती है, ये क्या करती है, न्यूरोट्रांसमीटर में काम करती है, न्यूरोट्रांसमीटर को बनाने में हेल्प करती है और एक जगह से दूसरी जगह पे इम्पल्स पहुंचाने में भी हेल्प करती है, ठीक है। अब इसके बाद हम नेक्स्ट बात करें, इससे, इससे दो प्रोडक्ट निकलते हैं, इससे मतलब जो ये प्रोटीन होती है, ये अमीनो एसिड होते हैं, इससे दो प्रोडक्ट निकलते हैं, एक तो यूरिया निकलता है, दूसरा नाइट्रोजन बेस्ड प्रोडक्ट निकलते हैं, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है कि जो हमारी जो किडनी होती है, किडनी का जो मतलब एक्सेसिव मात्रा में अपन प्रोटीन दे दें बच्चे को, ठीक है, तो उसकी वजह से बच्चे की जो किडनी हो सकती है वो फेल हो सकती है, क्योंकि बच्चे की जो किडनी जो मैच्योर होती है, तो इसमें ये प्रोटीन कम क्यों दी हुई है, देखो इसके अंदर जो ब्रेस्ट मिल्क है भगवान ने जो दिया है, इसमें प्रोटीन जो दी है वो कम दी है, कितनी दी है, जीरो पॉइंट नाइन से one point one M G per D L दी है, ये तो नॉर्मल दी है इतनी, इतनी इसमें। अब इससे ज़्यादा हम दे दें बच्चे को तो क्या हो सकती है, बच्चे की किडनी फेल हो सकती है, ठीक है।
अब किडनी फेल हो जाएगी तो क्या होगा, बच्चे की जब किडनी फेल हो जाएगी तो सही से काम नहीं करेगी, ठीक है। तो इसलिए हम क्या करते हैं कि जो बच्चे को जो मिल्क दिया जाता है, ब्रेस्ट मिल्क जो दिया जाता है, उसमें जो प्रोटीन का जो लेवल होता है वो कितना होता है, जीरो पॉइंट नाइन से one point one M G per D L होता है, ठीक है। इसमें ये इससे दो अमीनो एसिड से दो निकलते हैं बेस्ट प्रोडक्ट, एक तो होता है नाइट्रोजन बेस्ड प्रोडक्ट होता है, नाइट्रोजन बेस्ड प्रोडक्ट होता है, दूसरा निकलता है यूरिया, दूसरा यूरिया निकलता है, ठीक है, यूरिया, ये हो गया। इसके बाद हमारा नेक्स्ट हमारा कंपोनेंट आता है, नेक्स्ट कंपोनेंट की बात करते हैं हम, इसको हटा देता हूँ। नेक्स्ट हमारा जो कंपोनेंट है, नेक्स्ट कंपोनेंट की बात करूँ मैं तो नेक्स्ट आता है हमारा फैट। नेक्स्ट है जो हमारा ब्रेस्ट मिल्क के अंदर तीसरा जो मिलता है हमारा, वो मिलता है फैट। तो फैट का जो लेवल होता है 3.5 से 3.5 ग्राम पर डीएल, ठीक है। इसके अंदर क्या मिलता है, फैट मिलता है। फैट का जो नॉर्मल लेवल होता है वो कितना होता है, zero point, zero point three five, three point five gram per DL से ग्राम पर डीएल पाया जाता है, ठीक है। अब सुनो, तो ये जो फैट है, फैट का जो नॉर्मल लेवल पाया जा रहा है कितना पाया जा रहा है, zero, three point, three point five gram per DL पाया जाता है फैट का। जो फैट होता है ये क्या होता है कि फैट दो, दो फैटी एसिड से मिलकर बना होता है। जो, जो ब्रेस्ट मिल्क के अंदर जो फैट पाया जाता है दो फैटी टू फैटी एसिड से मिलकर बना होता है। तो इसमें हम बात करें जो इसमें क्या पाए जाते हैं, टू फैटी एसिड्स प्रेजेंट होते हैं। तो इसमें बात करें fat made up of fat, एक मिनट मैं इसमें रिफिल डाल लेता हूँ। तो इसके अंदर हमने बात की फैट की, तो फैट जो नॉर्मल पाया जा रहा है 3.5 ग्राम पर डीएल पाया जा रहा था। तो इसमें हमने बात की थी कि जो फैट होता है, fat, fat are made up of, fat are made up of, made up of two fatty acid, made up of two types, two types, two types fatty acid, fatty acid, ठीक है। तो इसके अंदर हमने बात की जो फैट होता है, फैट क्या होता है, फैट मेनली टू टाइप्स के फैटी एसिड से मिलकर के बनता है, ठीक है। तो फर्स्ट हमारा जो फैटी एसिड होता है वो होता है ओमेगा, ओमेगा टू और एक होता है ओमेगा सिक्स। तो टू फैटी एसिड होते हैं, तो both, both are, both are fatty acid, both are fatty, both are fatty acid, ये दोनों मतलब कि फैटी एसिड मिलकर के synthesis of, both are fatty acid synthesis of या, सिंथेसिस या help of, Help of help of help of synthesis synthesis ये क्या करते हैं, हेल्प करते हैं सिंथेसिस करने में, synthesis of synthesis of synthesis of prostaglandin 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 and prostaglandin and cholesterol cholesterol ठीक है। तो इसके अंदर हमने बात की कोलेस्ट्रॉल, तो जो ये हमारे हमने बात की जो ओमेगा टू और ओमेगा सिक्स, ये क्या है, बहुत बहुत आर फैटी एसिड, जो क्या करते हैं, help of synthesis of prostaglandin and cholesterol, ये हेल्प करते हैं प्रोस्टाग्लैंडिन, प्रोस्टाग्लैंडिन बनाते हैं, दूसरा क्या करते हैं, कोलेस्ट्रॉल बनाने का काम करते हैं, ठीक है। एक तो प्रोस्टाग्लैंडिन बनाते हैं, दूसरा क्या करते हैं, कोलेस्ट्रॉल बनाने का काम करते हैं। तो ये क्या करता है, जो प्रोस्टाग्लैंडिन होता है, प्रोस्टाग्लैंडिन का मेन काम होता है इन्फ्लामेशन में, प्रोस्टाग्लैंडिन का काम होता है इन्फ्लामेशन में हेल्प करता है ये प्रोस्टाग्लैंडिन, ठीक है। और दूसरा ये क्या होते हैं कि ये हमारे ब्रेस्ट मिल्क के अंदर पाए जा रहे हैं, एक तो ओमेगा टू और ओमेगा सिक्स के दोनों क्या होते हैं, फैटी एसिड हैं, जो सिंथेसिस, ये इन दोनों फैटी एसिड से सिंथेसिस होता है प्रोस्टाग्लैंडिन, दूसरा होता है कोलेस्ट्रॉल का। कोलेस्ट्रॉल क्या करता है, help in help in the help in the synthesis of help in the synthesis of steroid, synthesis of steroid, steroid hormones and and sex hormone. ये क्या करता है, स्टेरॉइड हार्मोन और सेक्स हार्मोन बनाने का काम करता है कोलेस्ट्रॉल है जो, ठीक है। तो ये एक तो ये काम करते हैं, दूसरा काम क्या होते हैं, जो माइलिन शीथ जो बनी होती है वो भी किसकी बनी होती है, माइलिन शीथ फैट की बनी हुई होती है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा तीसरा, ये क्या हो गया हमारा तीसरा हो गया। फर्स्ट तो था हमारा क्या, लैक्टोज था, दूसरा प्रोटीन था, तीसरा हमारा फैट, तीसरा हमारा फैट था। अब चौथी की बात करते हैं, फोर्थ नंबर पे हमारा क्या पाया जाता है, वाटर पाया जाता है। क्या पाया जाता है, वाटर। तो ब्रेस्ट मिल्क के अंदर जो वाटर पाया जाता है वो कितना परसेंट पाया जाता है हमारा ब्रेस्ट मिल्क के अंदर, सबसे ज़्यादा एक्सेसिव मात्रा में वाटर पाया जाता है ब्रेस्ट मिल्क के अंदर। चौथे नंबर पे हमारा आता है वाटर। तो वाटर की हम बात करें तो वाटर नॉर्मली हमारा कितना परसेंट पाया जाता है, 86 टू 88 परसेंट वाटर, ठीक है। 88% क्या पाया जाता है, वाटर पाया जाता है। 86 से 88% वाटर होता है, ठीक है। वाटर के बाद हम नेक्स्ट बात करते हैं, इसके बाद में वाटर हो गया। वाटर के बाद में हमारे इसके अंदर क्या क्या पाए जाते हैं, कुछ एंजाइम पाए जाते हैं, जैसे कि इंटरफेरॉन, इंटरफेरॉन, इंटरफेरोन, इंटरफेरोन फेरोन होता है। इसके बाद में हमारा होता है इंटरफेरोन होता है। इसके बाद में नेक्स्ट है माइक्रोफेज सेल होती है, माइक्रोफेज, ठीक है, माइक्रोफेज होती है, इंटरफेरोन होते हैं, ठीक है। ये क्या होते हैं, पाए जाते हैं हमारे किसके अंदर, मिल, मिल्क के अंदर। इसके बाद में नेक्स्ट है हमारा लाइसोजाइम होता है, लाइसोजाइम, लाई लाइसो लाइसोजाइम, लाइसोजाइम होता है। इसके बाद में नेक्स्ट है हमारा बीफिडस होता है, बीफिडस सैक, बीफिडस सैक होता है, ये मिल्क के अंदर बीफिडस सैक होता है, लाइसोजाइम होता है, माइक्रोफेज होती है, इंटरफे, इंटरफेरॉन सेल होती है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट है लैक्टोफेरिन होता है, लैक्टोफेरिन, ये हमारे क्या पाए जाते हैं, ब्रेस्ट मिल्क के अंदर पाए जाते हैं, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट है हमारा सिक्स नंबर पर पॉइंट है, ये हमारे, ये हमारे क्या है, एंजाइम होते हैं, ये सब एंजाइम पाए जाते हैं, enzyme and anti microbial, anti microbial होते हैं इनमें कुछ तो क्या है एंटी माइक्रोबियल होते हैं, ये हमारे एंटी माइक्रोबियल होते हैं जो बैक्टीरिया वायरस के इन्फेक्शन को क्या करते हैं, मारने का काम करते हैं, एंटो माइक्रो एंटी माइक्रोबियल, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट है एक ये हो गया हमारा। इसके बाद में नेक्स्ट नंबर पे आते हैं हमारे सिक्स नंबर पर पाए जाते हैं, इसमें एपी, एपीडाइमल, इसके बाद नेक्स्ट है हमारा epidermal growth factor, epidermal growth factors पाए जाते हैं इसमें, एपिडर्मल ग्रोथ फैक्टर्स पाए जाते हैं, ठीक है। छठे नंबर पे, सातवें नंबर पे, छठे नंबर पे ये पाए जाते हैं। इसके बाद में फैटी एसिड पाया जाता है। जो जो फैटी एसिड होते हैं, फैटी एसिड दो टाइप के होते हैं, ये उतार लो, ये हमारे कहाँ पे पाए जा रहे हैं, ब्रेस्ट मिल्क के अंदर पाए जा रहे हैं। नेक्स्ट है हमारा, नेक्स्ट सातवें नंबर पर था हमारा, इसमें अंदर फैटी एसिड पाए जाते हैं, फैटी एसिड, जो फैटी एसिड होते हैं, फैटी एसिड ये दो टाइप के फैटी एसिड होते हैं, इसमें दो टाइप के फैटी एसिड पाए जाते हैं। तो इसमें फर्स्ट है हमारा, इसमें पाया जाता है हमारा जो फर्स्ट है इसे कहते हैं लेनी, लेनी लूनिक, लेनी लूनिक एसिड होता है, लेनी लूनिक एसिड होता है। और एक होता है लेनी लेलिक एसिड, एक होता है लेनी, ले, लेनी लेलिक एसिड होता है, दूसरा होता है लेनी लूनिक एसिड होता है, ठीक है। तो इससे जो लेनी लेनिक एसिड होता है, लेनी लेलिक एसिड, लेनी लेन, लेनी लेनी लेलिक लेलिक एसिड, ये टूटता है हमारा डेकोसा, डेकोसा हेक्सा हेक्सा होइक एसिड में। और जो ये वाला हमारा जो टूटता है ये लेनिलेनिक एसिड टूटता है हमारा आर्चिडोनिक एसिड में, आर्चिडोनिक एसिड में। और ये आर्चिडोनिक एसिड के बाद में ये नेक्स्ट जा करके क्या करते हैं, ये क्या करते हैं, इंक्रीज the IQ level. ये क्या करते हैं, ये करते हैं increase IQ level, increase IQ level को इंक्रीज करने का काम करते हैं, ठीक है। तो ये हमारे फैटी एसिड पाए जाते हैं। इसके बाद हमारा नेक्स्ट है एटवा जो पॉइंट है हमारा, नेक्स्ट एट पॉइंट पर आता है हमारा। इसके बाद हम बात करते हैं बाउंडिंग की। इसके अंदर बाउंडिंग पाई जाती है। नेक्स्ट हमारा इसके अंदर बाउंडिंग पाई जाती है, बाउंडिंग। तो बाउंडिंग मतलब जो हमारा, जो ये हमारा जो ब्रेस्ट मिल्क है इसके अंदर बाउंडिंग पाई जाती है। तो इसके अंदर जो लव, लविंग हार्मोन पाया जाता है, इसके अंदर जो मिल्क होता है मिल्क के अंदर लविंग हार्मोन भी पाया जाता है, loving hormone, loving hormone, loving hormone कौन सा होता है हमारा? लविंग हार्मोन की बात करें तो इसके अंदर हमारा आता है ऑक्सीटोसिन। लविंग हार्मोन जो होता है हमारा ऑक्सीटोसिन होता है। तो ये, अ, मतलब जब बच्चा रोता है तो माँ के ब्रेस्ट से इजेक्शन होता है इसका, ठीक है, ऑटोमेटिक इजेक्शन होने लगता है। जब बच्चा रोता है तो माँ, माँ के ऑटोमेटिक ये मिल, मिल्क क्या होने लग जाता है, रिलीज होने लग जाता है। ऑक्सीटोसिन की वजह से ये इजेक्शन होने लग जाता है, ऑटोमेटिक मिल्क निकलने लग जाता है। तो इससे क्या होता है कि इसे बाउंडिंग हार्मोन इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये इससे क्या होता है, बच्चे का और माँ का दोनों का अटैचमेंट होता है, इससे बहुत मतलब घनिष्ठ अटैचमेंट होता है इससे, ठीक है। तो इसलिए इसे कहते हैं बाउंडिंग हार्मोन या ऑक्सीटोसिन हार्मोन कहा जाता है इसे, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हमारा नेक्स्ट आता है हमारी विटामिन्स आती हैं, तो विटामिन्स आती हैं। दूसरा आता है हमारा मदर मिल्क, ठीक है। तो नेक्स्ट है हमारा, अ, मतलब नाइन नंबर पॉइंट है विटामिन्स, कि जो मिल्क होता है मिल्क में कौन कौन सी विटामिन्स होते हैं, ठीक है। तो ये बताता हूँ मैं। नेक्स्ट हमारा नाइन नंबर पर आता है विटामिन्स आती है। तो विटामिन्स जो है हमारी इसमें विटामिन ए, तो ब्रेस्ट मिल्क होता है तो विटामिन ए पाई जाती है इसमें। जो विटामिन ए पाई जाती है एक, अ, वन सेवन जीरो से लेकर के six seven zero international unit पर डीएल पाई जाती है, ठीक है। इसके बाद में इसमें जिंक पाई जाती है, जिंक पाई जाती है। जिंक का जो लेवल होता है वन ट्वेंटी माइक्रोग्राम पर डीएल, ठीक है। इसके बाद में इसके अंदर, अ, विटामिन डी पाई जाती है, बहुत रियर पाई जाती है, विटामिन डी रियर पाई जाती है, रियर, रियर पाई जाती है, रियर जो पाई जाती है two point two, two point two international unit पर डीएल, ये ना के बराबर होती है। इसके बाद में इसमें सोडियम पाया जाता है, सोडियम, सोडियम का जो लेवल पाया जाता है इसके अंदर सोडियम पाया जाता है fifteen M G पर डीएल, ठीक है, ये पाया जाता है। इसके बाद में इसमें मैग्नीशियम पाया जाता है। मैग्नीशियम, मैग्नीशियम का जो लेवल पाया जाता है इसमें पाया जाता है 1.23 से लेकर के 1.64 milli sorry milli equal per litre, sorry per DL, milli equal per DL पाया जाता है, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट है, ये पाए जाते हैं इसके अंदर, इसके अंदर विटामिन सी पाई जाती है, vitamin C, vitamin C, vitamin C का जो लेवल होता है two two six M G per D L, M G per D L, ये किसका लेवल पाया जाता है, विटामिन सी का लेवल पाया जाता है इतना। इसके बाद में नेक्स्ट इसके अंदर पाया जाता है जिंक हो गया आपका। फेरस का जो लेवल होता है, फेरस का लेवल है thirty, ferrous F E plus two, इसका जो लेवल होता है, फेरस का जो लेवल होता है थर्टी माइक्रोग्राम पर माइक्रो डी एल, ठीक है, ये इसका लेवल पाया जाता है। ये हमारा फेरस का लेवल हो गया। इसके बाद में नेक्स्ट है हमारा, इसमें कैल्शियम का लेवल पाया जाता है हमारा पैंतीस एम जी पर डी एल पाया जाता है, पैंतीस एम जी पर डी एल किसका, कैल्शियम का लेवल, कैल्शियम का जो लेवल पाया जा रहा है कैल्शियम का पैंतीस एम जी पर डी एल। इसके बाद में इसमें फॉस्फेट का लेवल पाया जाता है, फॉस्फेट का जो लेवल पाया जाता है ब्रेस्ट मिल्क के अंदर, फॉस्फेट का जो लेवल है वो पाया जाता है पंद्रह एम जी पर डी एल, ठीक है, ये फॉस्फेट का लेवल पाया जाता है। इसके बाद हम नेक्स्ट बात करते हैं, ये उतार लो। इसके बाद नेक्स्ट है, इसके बाद नेक्स्ट हमारा बच गया मदर मिल्क, नेक्स्ट है मदर मिल्क, ये हो गया। इसके बाद दसवां पॉइंट हमारा मदर मिल्क, टेन पॉइंट है हमारा मदर मिल्क, मदर मिल्क। अब जो हमारा मदर मिल्क होता है ये कितना पाया जाता है, ठीक है, मतलब कि जो हमारा ब्रेस्ट होता है, ब्रेस्ट में मतलब कितना पाया जाता है, तो ब्रेस्ट के अंदर से रिलीज होता है पर डे सिक्स हंड्रेड से सेवन हंड्रेड ग्राम या M L, M L per day, ठीक है। ये कितना होता है, सिक्स, सिक्स हंड्रेड से seven hundred M L per day release होता है मदर से, ठीक है। ये क्या है, एक ब्रेस्ट मिल्क से मदर, मदर मिल्क होता है ये, ये क्या है, मदर, मदर मिल्क, इतना मदर मिल्क रिलीज होता है, ठीक है, फोर, सिक्स हंड्रेड से seven hundred M L per day, ठीक है। इसके बाद हम बात करें नेक्स्ट है मदर मिल्क हो गया, मदर मिल्क कितना रिलीज होता है। इसके बाद हम नेक्स्ट बात करें इसके अंदर मदर मिल्क के अंदर, इसके अंदर जो कैलोरी होती है, मदर मिल्क के अंदर जो कैलोरी प्राप्त होती है, मदर मिल्क से जो कैलोरी प्राप्त होती है हमें, कैलोरी मदर मिल्क से जो कैलोरी प्राप्त होती है हमें, कैलोरी, कैलोरी जो प्राप्त होती है वो होती है सिक्सटी फाइव से, सिक्सटी फाइव से सेवन, सेवेंटी सेवेंटी, सिक्सटी से seventy kilo calorie, six, seven kilo calorie per D L, ठीक है। Six, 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 sixty five to seventy kilo calorie, kilo calorie per, per D L. या हम बात करें कि एक मतलब कि एवरेज की बात करूँ मैं इससे, एवरेज, एवरेज की बात करूँ तो इससे प्राप्त होती है जो ह्यूमन जो ब्रेस्ट मिल्क होता है, मदर का जो मिल-, मिल्क है, मदर मिल्क जो होता है, इससे प्राप्त होता है sixty seven kilo calorie per D L, इतना ही प्राप्त होती है। Thank you guys, ये आज का आपका जो टॉपिक था ये मैंने कंप्लीट करवा दिया है। इसके बाद नेक्स्ट है, इसके बाद मदर, मदर, मदर के लिए क्या फ़ायदा है ब्रेस्ट मिल्क से, ब्रेस्ट मिल्क कराने से बेबी को, वो अपन नेक्स्ट वीडियो के अंदर बात करेंगे। Thank you guys, like and subscribe जरूर करें आपको अच्छा लगे तो वीडियो।